आज हम लोग लीनियर इनइक्वालिटी का पार्ट टू पे डिस्कशन करेंगे, जो कि class11 का है। हम लोग पार्ट वन पे डिस्कशन कर चुके हैं और ये आखिरी पार्ट है। इस पे हम लोग क्या पढ़ेंगे आज, linearinequality के graphical solution के बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो स्वागत है आप सभी का मेरा यूट्यूब चैनल ज़ीरो में। आइए शुरुआत करते हैं linearinequality। देखो linearinequality, अ, का ग्राफ का बात, ग्राफ के बारे में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं ना। तो linear inequality, अ, इन वन वेरिएबल हम लोग पढ़े थे, इन टू वेरिएबल ही पढ़े थे। तो इनइक्वालिटी इन वन वेरिएबल क्या होगा, जैसे कि x ग्रेटर ए या फिर x greater equals to a या फिर x लेस बी या फिर x less equals to b, ये linear inequality in one variable है। इसी तरह से y का भी हो सकता है, y greater equals to a, y less b, y less equals to b, ये linear inequality in one variable है, linear inequality in one variable है, ठीक है। और अगर हम linear inequality in two variable का बात करें अगर, तो वो, क्या होगा, a x plus b y greater, equal greater c, या फिर a x plus b y greater equals to c, a x plus b y less c, a x plus b y less equals to c. चाहे वो linear inequality in one variable हो या linear inequality in two variable, ये एक स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करेंगे ग्राफ पे। तो ये जो स्ट्रेट लाइन होंगे ना, इसीलिए इसका नाम तो लीनियर है ना, लीनियर इसीलिए इसका नाम है। तो ये जो ग्राफ पेपर पे रिप्रेजेंट होंगे ये, उम, इन, ये तो ग्राफ, ये जो एक्स वाई जो प्लेन है ना, एक्स वाई प्लेन को ये दो, अ, हाफ में डिवाइड करेंगे, ठीक है, दो हाफ में डिवाइड करेंगे। किसमें डिवाइड करेंगे, दो हाफ में डिवाइड करेंगे, ठीक है, किसमें, दो हाफ में। मान लो कोई एक लाइन था एल, कोई एक लाइन है एल, वो लाइन जो है इस ग्राफ को, अ, एक्स वाई प्लेन को डिवाइड कर दिया, तो ये लाइन है एल, ये हो गया अपर हाफ, अपर हाफ, ठीक है, ये अपर हाफ हो गया, ये क्या हो गया, लोअर हाफ हो गया, ठीक है, ये था। अगर, अ, अगर ये तो, अ, अ, मतलब कि, अ, जैसे कि मैं ये बोलना ये चाह रहा कि जैसे कि ये देखो ये एक्स वाई प्लेन है, ठीक है, एक्स वाई प्लेन है, एक्स वाई प्लेन है, और मान लो कि कोई जो लाइन है वो पैरेलल टू वाई एक्सिस है, पैरेलल टू वाई एक्सिस है, ठीक है, ये लाइन है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये हो गया राइट हाफ, ठीक है, और ये हो गया लेफ्ट हाफ, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग स्ट्रेट लाइन को, अ, रिप्रेजेंट करेंगे एक्स वाई प्लेन पे। तो ये था वन वेरिएबल, ये है टू वेरिएबल, और हर एक के बारे में जैसे हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, समझ में आ जाएगा पूरा क्या है।
दो बातें और ज़रा जान लेते हैं, वो दो बातें क्या हैं। जब हम पार्ट वन पे डिस्कशन कर रहे थे तो उस वक्त हम लोग सॉल्यूशन सेट पे भी एक सॉल्यूशन सेट एक वर्ड था उस पर हम डिस्कशन किए थे। तो सॉल्यूशन सेट क्या था, आ, क्या है अभी कि कोई एक linear inequality a x plus b y greater equals to c है और आ, कोई ऑर्डर पेयर है जो इस इनइक्वालिटी की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो जितना उसका सेट होगा ना, तो सेट के कलेक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे, सॉल्यूशन सेट बोलेंगे। ठीक है, सॉल्यूशन सेट बोलेंगे। ये बात क्लियर हो गया। और जो अब हम लोग सॉल्यूशन रीजन का बात कर रहे हैं, सॉल्यूशन रीजन या फिर प्लेन, हाँ ग्राफ, ग्राफ प्लेन नहीं ग्राफ, ग्राफ क्या है कि ये जि, जितना सेट था ना ऑर्डर पेयर का, वो जिस मतलब प्लेन पे लाई कर रहा है, जिस रीजन पे लाई कर रहा है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ग्राफ बोलेंगे। तो ग्राफ और सॉल्यूशन सेट, ये दो बातें था इस लीनियर इनइक्वालिटी का। जैसे एक ग्राफ ड्रॉ करते हैं कि मान लो तुम्हें एक क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि five x plus nine, five x plus nine greater equals to zero है। इसको ग्राफ पेपर पे रिप्रेजेंट करना है, ग्राफ पेपर पे नहीं, ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना है इसको। तो ये देखो ये क्या हो जाएगा, five x greater equals to minus nine, तो एक्स क्या होगा, greater equals to minus nine by five. ये क्या होगा, अगर हम लोग सॉल्व करें तो माइनस वन पॉइंट एट होगा। इसको हम लोग इसका रिप्रेजेंट करेगा ग्राफ पे, तो देखो ये कैसा हो रहा है, ये तो बहुत ही आसान था। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। क्या बोल रहा है, एक्स जो है वो greater equals to minus one, ये माइनस वन है, ये माइनस टू है, तो जो लाइन होगा वो यहाँ होगा। ठीक है, ये लाइन एल हो गया, ये लाइन एल है। ठीक है, तो जो रीजन होगा, सॉल्यूशन रीजन जो होगा वो क्या होगा, इधर की ओर होगा, राइट साइड होगा, क्योंकि ये बोला ग्रेटर इक्वल्स टू बोला है, तो जो सॉल्यूशन रीजन होगा वो ये होगा, इधर होगा। ठीक है, ये होगा सॉल्यूशन रीजन। ठीक है, इस रीजन को हम लोग क्या क्या लिखेंगे, ये लिखेंगे five x plus nine greater equals to zero. ठीक है, अब ये तो वन वेरिएबल के ऊपर था, अगर हम लोग टू वेरिएबल के ऊपर अगर हम लोग सॉल्व करना चाहें तो उसे भी कर लेते हैं। एक क्वेश्चन मैं लिख रहा हूँ, जैसे कि क्वेश्चन है zero less equals to two x plus five y plus ten. Two x plus five y है क्या, नहीं, two x minus five y है, two x minus five y है। ठीक है, two x minus five y plus ten. तो ये क्या है, टू वेरिएबल है। क्या है, टू वेरिएबल है, मतलब कि two x minus five y plus ten greater equals to zero. ये linear inequality in two variable है। तो ये इनइक्वालिटी है ना, इसको क्या कर दो, लीनियर इन इक्वेशन में कन्वर्ट कर दो, इक्वेशन में कन्वर्ट कर दो, ठीक है। किसमें कन्वर्ट कर दो, two x minus five y plus ten is equals to zero. तो two x minus five y, हर एक क्वेश्चन को लीनियर इनइक्वालिटी, अभी जो हम लोग ग्राफ पे जो बात कर रहे हैं ना, उसको इसी तरह से सॉल्व करना है, यही प्रोसेस ही है सॉल्व करने का, ऐसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब जरा सा देखो, जरा सा देखो क्या करना है इसके बाद, क्या करना है, क्या करना है, ये देखो एक्स, अगर हम लोग एक्स जीरो लेते हैं, एक्स जीरो पुट करते हैं तो वाई क्या आएगा, जरा ध्यान से देखो, बताओ, दो आएगा। और अगर हम लोग y को जीरो पुट करते हैं तो x क्या होगा, माइनस फाइव आएगा, आएगा ना, बिल्कुल आएगा। अब इसे क्या करना है, ग्राफ पे रिप्रेजेंट करना है ना, तो चलो देखते हैं, देखते हैं कैसे सॉल्व होगा ये, ठीक है। ये है एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस और ये है ओरिजिन। अब देखो क्या है, एक्स जीरो है और वाई टू है, एक्स जीरो है और वाई क्या है, टू है, तो कहाँ लाई करेगा, ये एक, ये दो, यहाँ पे लाई कर रहा है एक्स जीरो और वाई टू। फिर क्या एक्स माइनस फाइव है और वाई क्या है, जीरो है, माइनस फाइव, एक दो तीन चार पाँच, ये है माइनस फाइव कॉमा जीरो, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको और इसको ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। ये जो मैंने डॉट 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 ऐसे कर दिया है ना, ऐसे मत करना, क्यों मैं बता रहा हूँ, कब करना, ऐसे कब करना, जब ये, अ, वनली ग्रेटर का सिंबल हो और ग्रेटर इक्वल्स टू है ना, तो ये पूरे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना, ठीक है, ठीक है। अभी मैंने एक, अ, क्या बताया था, सॉल्यूशन सेट बोला था, तो देखो ये क्या कहलाएगा, सॉल्यूशन सेट कहलाएगा, ठीक है। अब देखो ये क्या है कि, अ, अब बात ये आता है, आता है कि वो जो प्लेन होगा, जो रीजन होगा, जो रीजन होगा, सॉल्यूशन रीजन होगा, वो अपर होगा कि लोअर होगा, अपर होगा कि लोअर होगा, ये कौन बताएगा, ये बताएगा। कैसे बताएगा, तुम यहाँ पे ना एक्स की जगह पे भी जीरो पुट कर दो, वाई की जगह पे भी जीरो पुट कर दो, और देखो कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है क्या, zero minus zero greater equals to, इसमें पुट कर दो, इसी में ग्रेटर इक्वल्स टू क्या आ गया, माइनस टेन आ गया, यानी कि zero greater equals to minus ten. हाँ, कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो वो क्या होगा, लोअर होगा, लोअर होगा, यानी कि इसका जो सोल्यूशन रीजन होगा ना वो ये होगा, ओरिजिन की ओर होगा। अगर कंडीशन को सेटिस्फाई कर दिया तो जो सॉल्यूशन रीजन होगा वो कहाँ होगा, ओरिजिन की ओर होगा। कहाँ होगा, ओरिजिन की ओर होगा, ठीक है। इस सॉल्यूशन रीजन को हम लोग कैसे, ये जो ला-, ये जो लाइन है, ये एल जो लाइन है, इसको हम लोग क्या लिखेंगे, two x minus five y plus ten is equals to zero, और ये जो रीजन है उसको क्या लिखेंगे, two x minus five y plus ten greater equals to zero. ये बात समझ में आ गया, linear inequality in one variable, linear inequality in two variable. अब कुछ बड़े क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, जैसे इसको देखो, देखो इस क्वेश्चन को देखो और इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे ना तो सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ये एक क्वेश्चन को बहुत ध्यान सुनना, समझना, फोकस होकर समझना, ठीक है। देखो ये क्या है, three y minus two x less equals to four है, तो हम क्या लिख देंगे इसको, three y minus two x is equals to four, ठीक है। और लिखने के बाद यहाँ से हमें एक्स और वाई का वैल्यू निकालना है, और एक्स का वैल्यू कैसे निकालना है, जैसे कि मैंने अभी कुछ देर पहले बताया था, क्या बताया था, एक बार तुम एक्स और एक बार वाई, एक्स का वैल्यू जीरो रखोगे तो वाई क्या आ जाएगा फोर बाई थ्री, और एक बार वाई जीरो रखोगे तो एक्स क्या आ जाएगा माइनस टू आ जाएगा, बात खत्म। अब तुम, अ, x plus three y greater है ना, तो ग्रेटर है तो तुम क्या करोगे, इक्वल ले लोगे, जैसे कि मैंने बताया, ग्रेटर हो, ग्रेटर इक्वल्स टू हो, लेस हो, लेस इक्वल्स टू हो, कुछ भी हो तुम इक्वल्स टू ले लो, ठीक है। इक्वेशन में कन्वर्ट कर दो और करने के बाद एक्स वाई के वैल्यू निकालो, एक बार एक्स को जीरो रखोगे वाई क्या आएगा वन, वाई जीरो, एक्स कितना आ जाएगा थ्री, वाई जीरो एक्स थ्री। उसके बाद ये दूसरा हो गया, तीसरा क्या है, x plus y greater equals to five है, यानी कि फाइव। इसको भी हम लोग एक्स और वाई के वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, एक बार एक्स जीरो एक बार वाई जीरो, एक्स जीरो रखेंगे तो वाई क्या आएगा प्लस फाइव, और वाई जीरो रखेंगे तो एक्स आएगा फाइव, और एक तो है वाई लेस फोर। अब हम लोग जरा सा इसको रिप्रेजेंट करते हैं एक्स वाई प्लेन पे, यानी कि हमें सोल्यूशन रीजन निकालना है। ये हो गया तुम्हारा एक्स एक्सिस, हो गया एक्स एक्सिस, और ये हो गया तुम्हारा वाई एक्सिस, हो गया वाई एक्सिस, है ना। अब इसको, अ, ग्राफ पे, इस पे इसको रिप्रेजेंट करते हैं, वो क्या है एक्स जीरो और वाई क्या है four by three. Four by three का मतलब क्या होगा one point three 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 ऐसा हुआ ना, तो एक्स वन वाई मतलब, अ, वन और ये टू, तो वन पॉइंट थ्री थ्री यहाँ यहीं कहीं पे होगा, ठीक है। और क्या बोल रहा है, एक्स माइनस टू और y zero, x minus two यानी कि माइनस वन माइनस टू यहीं कहीं पे होगा। और हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे स्केल तो नहीं है मेरे पास, लेकिन हम इसको बस ऐसे ज्वाइन कर दिए, ठीक है, ये ज्वाइन कर दिए। ये क्या है, एल वन है, एल वन है, और इसका, ये किसका इक्वेशन है, three y minus two x का, ये किसका है, three y minus two x is equals to four का लाइन है, क्लियर। अब क्या है, एक्स प्लस थ्री वाई इसका बात कर रहा है, तो एक्स जीरो और वाई वन, तो एक्स जीरो वाई वन यहाँ पे आ गया, और एक्स थ्री वाई जीरो यानी एक दो तीन, यानी कि ये जो होगा ये कुछ यहीं पे होगा, ठीक है, ठीक है। ये क्या हो गया, लाइन एल टू हो गया, और ये किसका लाइन है, x plus three y is equals to three का लाइन है। कुछ देखो यहाँ पर थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, कोई नहीं, ये, ये स्केल तो है नहीं। और ये हो गया। दूसरा क्या है, x plus y is equals to five, यानी एक्स, अ, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, यानी क्या था एक्स जीरो वाई फाइव यानी कि यहाँ, और एक्स फाइव वाई जीरो यानी कि यहाँ, और हम इसको और इसको क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं।
इसको और इसको ऐड कर देना है, ठीक है, ठीक है, ऐड कर दिए इसको, इसको, इसको ऐड कर दिए। ये क्या है, एल थ्री लाइन है, एल थ्री लाइन है, और, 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 और क्या है, वाई लेस फोर है, यानी कि ये हो गया वाई लेस फोर, ठीक है। अब देखो ध्यान सुनना, ये एल थ्री ये किसका है, x plus y equals to five का। सोल्यूशन रीजन सुनना, बहुत ध्यान से सुनना, यही यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ये समझ के सारा काम खत्म, यहाँ बात तो समझ में आई गया सारा। देखो क्या है, हम यहाँ पे ना जीरो पुट करेंगे और यहाँ भी जीरो पुट करेंगे, तो zero minus zero zero, zero four से छोटा होता है ना, मतलब कि ये क्या था, ये था ना, नहीं कहाँ गया, यहाँ आ गया, ये, ये, ये इसका जो सोल्यूशन रीजन होगा वो कहाँ होगा, ओरिजिन की ओर लोअर हाफ, नीचे की ओर होगा। क्लियर, मतलब कि इधर से आएगा ये, ध्यान सुनना, ये, ये जो है ना नीचे की ओर आएगा, नीचे की ओर आएगा, नीचे की ओर आएगा। ध्यान सुनना, जीरो फोर से छोटा है तो जो सॉल्यूशन रीजन की ओर होगा वो ओरिजिन की ओर होगा, ओरिजिन से दूर नहीं होगा। इसमें जीरो तीन से बड़ा है और ये कहाँ गया, एक्स प्लस थ्री वाई, यानी कि ये, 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 ये जो है ओरिजिन से दूर होगा, ओरिजिन से दूर होगा। ध्यान सुनो, यहाँ पे प्रॉब्लम होगा और यहाँ प्रॉब्लम होगा, इसीलिए मैं बता रहा हूँ ये ओरिजिन से दूर होगा, दूर होगा, दूर होगा। ये भी ओरिजिन से दूर होगा, ये कहाँ है, यहाँ है, ये ओरिजिन से दूर होगा। क्यों दूर होगा, zero plus zero zero, zero greater equals to five possible है क्या, नहीं है ना, तो ये क्या होगा, ओरिजिन से दूर होगा, ओरिजिन से दूर होगा। और एक फाइनली क्या है, वाई जो है फोर से छोटा है, यानी कि नीचे होगा, यानी फाइनल जो, फाइनल जो, फाइनल जो, फाइनल जो होगा वो ये होगा। देख लो, यही जरूरी था। क्या इसको लेंगे, नहीं लेंगे ना, इसको, इसको तो नहीं लेंगे हम, नहीं लेंगे, तो ये हो गया, ये इसका सॉल्यूशन रीजन हो गया, ग्राफ हो गया, ग्राफिकली हम लोग रिप्रेजेंट कर दिए इसको, ठीक है। तो यही था, यही था, यही था, यही था, बस यही है एक क्वेश्चन मैंने बनाया, और बाकी तुम लोग बनाओगे, आसान है, चैप्टर इजी है। तो बस यहाँ पर हम लोग क्लास को करते हैं ख़त्म, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।